Friends, welcome to my YouTube channel. बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो निराश हैं और उनका पीटीटी में नहीं हुआ है और वीएचटीसी में भी नहीं हुआ है। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो खुश भी हैं और कहीं ना कहीं बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनके मन में, दिल में निराशा की किरण है, क्योंकि पीटीटी की दूसरी लिस्ट जो है वो जारी की गई है, उसमें उन लोगों का सिलेक्शन नहीं हुआ है। हमने जो कट ऑफ बताया था, हमारे कट ऑफ के बताने के अनुसार भी नंबर कम होने की वजह से या आप ये बोल सकते हैं या फिर नंबर ज़्यादा भी थे फिर भी उन बच्चों का सेकंड लिस्ट में सिलेक्शन नहीं हुआ है, उनको कॉलेज नहीं मिला है। वो बच्चे काफ़ी निराश हैं और काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं कि क्या 2023 में पीटीईटी के फॉर्म फिल किए जाएंगे या नहीं किए जाएंगे। गाइस, कुछ दिन पहले आप लोगों ने न्यूज़पेपर में एक कटिंग पड़ी होगी, उसमें साफ-साफ लिखा था कि अगले साल से पीटीईटी और वीएचटीसी दोनों कोर्सेज जो हैं वो ख़त्म किए जा रहे हैं और उनकी जगह पर एनसीईआरटी के द्वारा नए कोर्सेज लॉन्च किए जाएंगे। अब नए कोर्सेज क्या होंगे, क्या नहीं होंगे, क्या प्रक्रिया होगी, ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा। जिन बच्चों का पीटीईटी में सिलेक्शन हो गया है वो तो खुश ही होंगे और जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है वो बच्चे बहुत ही ज़्यादा दुखी हैं और वो बच्चे थर्ड लिस्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। आप लोगों ने हमारा बहुत ही ज़्यादा साथ दिया। मैंने आप लोगों को बोला था कि मैं आप लोगों के साथ में हूँ, जब से पीटीटी आया है तब से मैं आप लोगों के साथ जुड़ा हुआ हूँ। काउंसलिंग से लेकर कॉलेज अलॉटमेंट तक की मैंने आप लोगों को जानकारी दी है और मेरे द्वारा दी गई जानकारी बिल्कुल सही भी निकली है। और कहीं ना कहीं बहुत सारे बच्चे ऐसे भी थे कि बोलते थे कि इसके पास कोई दूसरा काम नहीं है, ये पीटीटी के वीडियो डालता रहता है, जानकारी देने की क्या ज़रूरत है, वगैरह वगैरह। लेकिन मैंने उन सब बच्चों की बातों का अनसुना किया और मैं रेगुलर वीडियो बनाता रहा आप लोगों के लिए और आप लोगों का सपोर्ट भी मिला। ऐसा नहीं है कि आप लोगों का आप लोगों का सपोर्ट नहीं मिला, आप लोगों का सपोर्ट भी मिला। सबसे ज़्यादा दुख दुखी मैं हूँ जिन बच्चों को कॉलेज नहीं मिला है, सबसे ज़्यादा दुखी मैं हूँ। मतलब कहने का मतलब कि आप लोगों के नंबर इतने होने के बावजूद भी आपको कॉलेज नहीं मिला है। जो मेरा आइडिया था कि इतने नंबर में आपको कॉलेज मिल जाएगा और उतने नंबर में आपको कॉलेज नहीं मिला, तो ये टेंशन वाली बात है, आपको कॉलेज नहीं मिला है। बहुत सारे ऐसे भी बच्चे थे जिनको कॉलेज मिल गया था, उन्होंने फ़ीस नहीं जमा की थी और बाद में बोल रहे थे कि मैंने फ़ीस नहीं जमा की है, क्या अब फ़ीस जमा हो जाएगी। अब देखिए, जिन बच्चों का सिलेक्शन हो, हो, हो जाता है वो बच्चे उसका मायना नहीं समझते हैं और जिन बच्चों का सिलेक्शन हो जाता है नहीं होता है, उन बच्चों से पूछिए कि उन पर क्या बीत रही है, वो बच्चे क्या सोच रहे हैं। बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिन बच्चों को कॉलेज भी मिल गया है लेकिन मार्कशीट में गड़बड़ी है, नाम में गड़बड़ी है, फादर नेम में गड़बड़ी है, कैटेगरी में गड़बड़ी है, उसकी वजह से कॉलेज वाले एडमिशन नहीं दे रहे हैं, रिपोर्टिंग नहीं करने दे रहे हैं, फीस भी नहीं जमा कर रहे हैं। उसका भी मैंने बच्चों को आइडिया बताया था और कॉलेज वाले मनमानी भी कर रहे हैं क्योंकि उनका साल भी बर्बाद हो रहा है ना, बात यह है।
तो जो बच्चे दुखी हैं, आप लोगों के सामने ये मान के चलिए कि आप लोगों के सामने काफ़ी भर्तियाँ आ रही हैं, तो दुखी होने की बात बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप दुखी हो रहे हैं तो दुखी बिल्कुल मत होइए। आने वाले दिनों में आपको और भी वैकेंसी देखने को मिल सकती है। तो फिलहाल अभी तो करंट की अगर हम बात करें, करंट में आपका वन रक्षक का एग्जाम लगा हुआ है, बारह और तेरह नवंबर को आपका एग्जाम होना है। फिर इसके बाद आपका high Rajasthan high court LDC का एग्जाम लगा हुआ है, वो भी एग्जाम आपका होना है। फिर इसके बाद अगर आपने राजस्थान सीईटी का फॉर्म फिल किया होगा, अगर आप उसकी तैयारी नहीं कर रहे हैं तो आप उस पर फोकस कीजिए ना, इसको छोड़िए। थर्ड लिस्ट जब आएगी तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा कि थर्ड लिस्ट आई है या नहीं आई है। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, अगर थर्ड लिस्ट में आपका नंबर आने को होगा तो हो जाएगा, अगर नहीं होने को होगा तो नहीं होगा, जाहिर सी बात है। अगर आप टेंशन लेंगे तो आगे जो आपके एग्जाम लगे हुए हैं उस पर फ़र्क पड़ेगा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। तो टेंशन बिल्कुल मत लीजिए लीजिए आप लोग पढ़ाई आप बिल्कुल निर्भीक से कीजिए, मैं आपको यही बोलना चाहूँगा। और मैं आपको एक जानकारी और देना चाहूँगा, आने वाले दिनों में आप राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की भी वैकेंसी देखने को मिल सकती है। सबसे ज़्यादा कंपटीशन अगर आप देखें तो कोई भी अगर फॉर्म निकलता है तो उसमें पंद्रह लाख सोलह लाख फॉर्म तो एक मामूली सी बात सी हो गई है, फॉर्म पड़ जाता है। पंद्रह लाख, दस लाख, बारह लाख, ये तो मामूली सी बात है। अब देखिए, जो बच्चे सीईटी क्वालिफाई करेंगे, जो बच्चे सीईटी क्वालिफाई करेंगे उन्हीं बच्चों का सिलेक्शन होगा, ठीक है। वही बच्चे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम दे पाएंगे। अगर आपने सीईटी क्वालिफाई नहीं किया तो आप राजस्थान पुलिस कांस्टेबल का फॉर्म भी फिल नहीं कर पाएंगे। इसीलिए बोल रहा हूं कि आप पीटीटी पर फोकस कम कर दीजिए, क्योंकि पीटीटी का अब लास्ट आ चुका है, सेकंड लिस्ट जारी कर दी गई है। आपको ये भी आपको पता होगा, जिन बच्चों को कॉलेज मिलना था उनको मिल चुका है, जिन बच्चों को नहीं मिला है छोड़ दीजिए आप। और क्या, अगर आपका पीटीटी में नहीं हुआ तो आप बीएसटीसी कर लीजिए। अगर बीएसटीसी और पीटीटी दोनों में नहीं हुआ है तो मैं आपको यही बोलना चाहूँगा कि आप किसी और की तैयारी कीजिए, सरकारी नौकरी की, डायरेक्ट नौकरी आपकी लगे, मैं आपको यही बोलना चाहूँगा, ठीक है। तो अगर हम थर्ड लिस्ट की अगर हम बात करें तो थर्ड लिस्ट जो है आपकी डेट की अगर हम बात करें, डेट तो अगर मैं आपको बताता हूँ अगर कि इस डेट को आएगी, डेट तो मैं आपको नहीं बताऊंगा, इंतज़ार करिए आप, जैसे ही लिस्ट जारी की जाएगी वीडियो के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कितने नंबर है, कितने नंबर, ये माने नहीं रखते हैं। अगर आप लोगों की पीटीटी की अगर लिस्ट आती है, थर्ड लिस्ट अगर आती है तो ये मान के चलिए कि ये आपकी लास्ट लिस्ट होगी। अगर इस लिस्ट में आपका अगर नहीं हुआ, अगर मान लीजिए इस ये आपकी लास्ट लिस्ट होगी, इसमें अगर आपका आपको कॉलेज नहीं मिला, कहने का मतलब है, फिर इसके बाद भी भूल जाइए कि आप पीटीटी कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये लास्ट लिस्ट होगी। पिछले साल मैंने देखा देखा था कि सेकंड लिस्ट जारी की गई थी, उसमें अपवर्ड मूवमेंट भी दिया जा रहा था, लेकिन इस बार अपवर्ड मूवमेंट भी नहीं दिया जा रहा है। काफ़ी बच्चों का कमेंट्स आता है कि अपवर्ड मूवमेंट होगा या नहीं होगा। देखिए, अपवर्ड मूवमेंट अगर अब तक होने को होता तो अब तक हो चुका होता, लेकिन आयोग के द्वारा इस बार अपवर्ड मूवमेंट नहीं कराया जा रहा है, ठीक है।
तो जिन बच्चों को कॉलेज मिल गया है वो तैयारी जारी रखें अपनी और कॉलेज में जाके पढ़ाई अच्छे से करें और टीचर की तैयारी करें आप लोग। ये मेरी शुभकामनाएं हैं आप लोगों के साथ में। थर्ड लिस्ट कब तक आएगी? तो थर्ड लिस्ट आप ये मान के चलिए 20 तारीख तक आ जाएगी आप लोगों की थर्ड लिस्ट। 20 नवंबर या 20 से 25 नवंबर के बीच में आ जानी चाहिए। क्लियर डेट मैं मैं नहीं बता रहा हूँ, 20 से 25 नवंबर के बीच में आ जानी चाहिए। हो सकता है इस, कि इससे पहले भी आ जाए, तो वेट कीजिए आप थर्ड लिस्ट का, ठीक है। 2023 में पीटीटी होगा या नहीं होगा, इस पर सबसे ज़्यादा संशय है बच्चों का कि सर 2023 में पीटीटी के फॉर्म कब फिल किए जाएंगे, बुक कौन सी सबसे अच्छी रहेगी। आज एक कमेंट्स आया बच्चे का, वो बच्चा पूछ रहा था। तो आपको पता ही होगा कि 2023 में पीटीटी नहीं होगा, कंफर्म मैं आपको बता रहा हूँ 100%। पीटीटी खत्म हो रहा है, पीटीटी खत्म हो रहा है, बीएसटीसी भी खत्म हो रहा है, पीटीटी दोनों ही खत्म हो रहे हैं। तो फोकस कीजिए आप डायरेक्ट जॉब। आप एक ऐसी जॉब पकड़िए कि आपको डायरेक्ट जॉब मिले। टीचर की जॉब अच्छी होती है तो उसके लिए आपको बीएड करना होगा। बीएड करने के बाद ही आप और एग्जाम में बैठ सकते हैं, जो टीचर्स के एग्जाम वगैरह होते हैं उसमें आप बैठ सकते हैं, तभी आप टीचर बन सकते हैं, ठीक है। तो तैयारी करते रहिए। जिन बच्चों को कॉलेज मिल गया है तो आप अच्छे से पढ़ाई कीजिए और टीचर की तैयारी कीजिए, ठीक है। तो छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए, तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा आप लोग, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको राजस्थान में कोई भी वैकेंसी आती है उसकी पल पल की अपडेट दी जाती है आप लोगों को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।